नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fantasy loss cover के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जो गेमिंग के ऊपर 28% GST की बात जो चल रही है उसके ऊपर कि उसमें क्या कुछ मिथ निकल कर सामने आया है और क्या आपको GST देनी पड़ेगी या फिर कंपनी के पास ऐसा कोई ऑप्शन है जो कि आपसे GST न ली जाए। क्योंकि आपको पता है कि अगर 28% GST यूज़र से कंपनी लेगी या गवर्नमेंट लेगी तो इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने में इतनी मेहनत नहीं लगेगी जितनी मेहनत ग्रैंड लीग जीतने में लगेगी। तो Dream11 के ऊपर आपको ग्रैंड लीग जिताने में मैं आपकी मदद करूंगा और आपको साथ देना है फैंटेसी कवर का। अगर आप फैंटेसी खेलते हैं, आपको टीम नहीं बनानी आती है, आप लॉस में है, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर हमारे Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको कंप्लीट टीम मिलेगी, फ्री टीम मिलेगी, प्लस लाइनअप आने के बाद में ग्रैंड लीग जिताने वाले ट्रंप खिलाड़ी भी आपको दिए जाएंगे। हमारे नाम से यानी कि fantasy loss cover के नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, तो किसी को पैसा नहीं देना है। हमारे चैनल के ऊपर जुड़ने का सिर्फ एक रास्ता है और वो है कि जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसके ऊपर क्लिक करके आपको हमारे Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। इसके अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो किसी को भी पैसा मत दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है कि 30% TDS हो गया, उसके बाद में 28% GST हो गया, ऊपर से ये जो फ्रॉड जिन्हें हम कहते हैं, जो फैंटेसी एक्सपर्ट बनकर बैठे हैं, ये आपसे पेड प्राइम टीम के नाम पर आपसे लूटते हैं, तो आपके पास क्या बचेगा। तो इसलिए किसी को भी पैसा मत दीजिए। टीम नहीं बनानी आती है तो आप टीम बनाना सीख जाएंगे, क्योंकि हम टिप्स और ट्रिक लगातार देते रहते हैं। जब तक टीम आपको नहीं बनानी आती है तब तक जो टीम, जिस टीम के साथ मैं खेलता हूँ वो आपको Telegram चैनल के ऊपर मिलती है, आप उस टीम के साथ खेल सकते हैं, लेकिन किसी को भी पैसा बिल्कुल भी मत दीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि 28% जो GST की बात चल रही है फैंटेसी के ऊपर, 28%, अच्छा ये GST कौन से गेम के ऊपर अप्लाई होती है? देखिए, पहला तो है घोड़ा गेम जो है, घोड़ घोड़ों की जो रेस होती है उसके ऊपर 28% GST हो गया। उसके बाद में कसिनो हो गया, रम्मी हो गया, उसके बाद में फैंटेसी हो गया, जैसे Dream11, माई इलेवन सर्कल, इस तरह की एप्लीकेशन के ऊपर। मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट जो है उसने Dream11 जैसी एप्लीकेशन को गेम ऑफ स्किल का नाम दिया था और इसे लीगल समझा गया था। तो ये हो गया गेम ऑफ स्किल। दूसरी ओर आता है कसिनो हो गया या घोड़ा रेस हो गया, ये होता है सट्टा, क्योंकि सट्टा वो होता है जिसके अंदर आर या पार होता है, ये घोड़ा पहले नंबर पर आएगा या ये घोड़ा तीसरे नंबर पर आएगा, ये आर या पार होता है, ठीक है। उस समय गवर्नमेंट ने इसको अलग कैटेगरी में रखा, वो कैटेगरी थी गेम ऑफ स्किल। लेकिन जब बात आई टैक्स लगाने की, तो बैटिंग ऐप और फैंटेसी ऐप, इन दोनों को सिर्फ एक प्लेटफॉर्म के ऊपर रखा गया। पहली गलती ये हुई है। उसके बाद में बात करें तीस परसेंट टी डी एस की, तो 31 मार्च 2023 तक दस हज़ार प्लस विनिंग के ऊपर तीस परसेंट टैक्स का नियम था, जिसे बदलकर 1 अप्रैल 2023 से गवर्नमेंट का कहना था कि अगर फैंटेसी से कोई एक रुपये का भी प्रॉफिट करता है उसमें से भी हमें तीस परसेंट टैक्स चाहिए। लोगों ने वो टैक्स भी पे किया। अब गवर्नमेंट का ये मानना है कि हमें अट्ठाईस परसेंट जी एस टी चाहिए जो वैल्यू ऑफ मनी है। मान लीजिए कोई सौ रुपये का जो कॉन्टेस्ट है उसमें अगर कोई यूज़र सौ रुपये का कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहा है तो उसके अंदर हमें अट्ठाईस परसेंट जी एस टी चाहिए। तो इसके अंदर अब कंपनी के पास क्या रास्ता है और क्या आपको अट्ठाईस परसेंट जी एस टी देनी पड़ेगी? देखिए, पहले जब तीस परसेंट टी डी एस का जो नियम आया था तब भी लोगों का ये मानना था कि फैंटेसी गेम जो है पूरी तरह से ख़त्म होने वाला है, लेकिन उस वक्त भी आईपीएल के अंदर लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आज तक जो गेम है वो सुचारू रूप से चल रहा है और काफ़ी रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है। तो ये गलत फहमी है लोगों की कि ये गेम जो है ये बंद हो जाएगा, अट्ठाईस परसेंट जी एस टी लगेगी तो भी ये गेम बंद नहीं बंद नहीं होगा। लेकिन बात ये करें कि अट्ठाईस परसेंट जी एस टी लगेगी या नहीं लगेगी, ज़रूरी पॉइंट ये है। ठीक है, अभी देखिए गवर्नमेंट ने किया क्या था, गवर्नमेंट का ये मानना था अदर कोई भी अगर टैक्स पे करता है तो वहाँ पर दस परसेंट, लेकिन फैंटेसी से कितना लिया जा रहा है, तीस परसेंट। दूसरी ओर से एक तरफ गवर्नमेंट कहती है कि सात लाख तक की इनकम के ऊपर कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा, लेकिन असल मायने में अगर देखें फैंटेसी के अंदर जो पैसा जीतते हैं लोग वो भी एक तरह की इनकम है, लेकिन वहाँ पर सिर्फ एक रुपया भी अगर आप जीतते हैं तो भी आपको तीस परसेंट टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह के अगर हम कुछ तथ्य निकालें तो कहीं ना कहीं दोगलापन भी नज़र आता है। उसके बाद में अगर हम बात करें गेमिंग की, मैंने बता दिया गेम ऑफ स्किल हो गया आपका फैंटेसी गेम, और उसके बाद में गैम्बलिंग के अंदर हो गया जैसे कसिनो, कसिनो जैसे गेम हो गई। इससे अभी देखिए इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, अगर अट्ठाईस परसेंट जी एस टी लगता है तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। मुझे लगता है कि ये बहुत नॉनसेंस डिसीज़न है, लगना नहीं चाहिए, और मेरे ख्याल से जहाँ तक मुझे आइडिया नहीं लगेगा, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर आगे बताऊंगा कि इससे किस तरह से बचा जाएगा। अच्छा, अब बात करें अगर कि अट्ठाईस परसेंट जी एस टी अगर लगता है तो इससे इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। इम्पैक्ट सीधा सा ये पड़ेगा कि दस हज़ार प्लस नौकरियां लोगों की जाएगी।
एक तरफ गवर्नमेंट वादे वादे कर रही थी कि हम इंडिया को इतना डेवलप कर देंगे कि बाहरी देशों से लोग इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ लगेगी और उसके अंदर गवर्नमेंट जॉब नहीं तो लोगों को प्राइवेट जॉब की सुविधा बहुत अच्छी मिलेगी। लेकिन दूसरी ओर अगर हम बात करें तो यहाँ पर दस हज़ार प्लस नौकरियाँ जो है वे खतरे में हैं। ठीक है, उसके बाद में अगर हम बात करें कि दूसरा इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, दूसरा सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा बीसीसीआई और जो गेमिंग की स्ट्रीमिंग करती है एप्लीकेशन, जैसे कोई टीवी हो गया, टीवी का चैनल हो गया, वो जो स्ट्रीमिंग करते हैं उनके ऊपर इसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ने वाला है। क्योंकि आपने देखा होगा कि बीसीसीआई को जितना भी रेवेन्यू जनरेट होता है उसके अंदर हाल ही में जैसे लीग चल रही है तो वहाँ पर जर्सी से इंडिया हटाकर Dream11 लगा दिया है, तो वो पैसे देकर लगा है, उसका फ़ायदा बीसीसीआई को हुआ है और बीसीसीआई ने बाकायदा उसका टैक्स भी भारत सरकार को पे किया है। उसके बाद में अगर हम बात करें स्ट्रीमिंग की, कि जैसे टीवी चैनल वगैरह हैं, तो इनका जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो कहाँ से होता है? वो फैंटेसी एप्लीकेशन से होता है। क्योंकि आप जब भी देखते हैं मैच वगैरह देखते हैं तो वहाँ पर जो एड्स वगैरह आते हैं वो इन्हीं गेमिंग एप्लीकेशन की एड चलती है और ये लोग पैसे देकर वहाँ पर एड लगाते हैं। तो टीवी चैनल को रेवेन्यू कहाँ से मिलता है? वो भी फैंटेसी से ही मिलता है। ठीक है, तो ये दो बात हो गई। उसके बाद में करें कि यहाँ पर ऑप्शन क्या है, इन गेमिंग एप्लीकेशन के पास क्या-क्या ऑप्शन है। ठीक है, गेमिंग ऑप्शन के पास देखिए पहला तो ऑप्शन ये है कि गवर्नमेंट से जाकर सीधा बातचीत करें कि इस तरह से अगर करेंगे तो इससे बहुत बड़ा नुकसान होगा। एक तो इस इंडस्ट्रीज़ को नुकसान होगा और दूसरी ओर से गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं नुकसान होगा। दूसरा है आपके पास रास्ता है कोर्ट का, कि आप कोर्ट के अंदर फाइल लगा सकते हैं। जिस कोर्ट ने ये बोला है कि ये गेम ऑफ स्किल है, के साथ इतना दुर्व्यवहार नहीं होना चाहिए। और तीसरा रास्ता जो है वो बायकॉट है। अभी जैसे वर्ल्ड कप के अंदर इंडिया के मैचों का अगर बायकॉट करेंगे, ये गेमिंग जो एप्लीकेशन है, फैंटेसी एप्लीकेशन जो है, अभी जैसे वर्ल्ड कप है, एशिया कप है, इसके अंदर अगर ये गेमिंग एप्लीकेशन इंडिया के मैचों का बायकॉट करती है, तब इनको पता चल जाएगा कि रेवेन्यू जो है वो कहाँ से जनरेट होता था। ठीक है, इससे इसके अलावा अगर हम भारत से बाहर की बात करें तो वहाँ भी इसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि ये खबर जब बाहर जाएगी तो जो बाहरी इन्वेस्टर हैं वे लोग इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करने में कतराएंगे। क्यों कतराएंगे? क्योंकि देखिए इनका कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। ये जब फैंटेसी के ऊपर या गेमिंग के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई नियम लेकर आए हैं, टैक्स लेकर आए हैं, तो इसके ऊपर किसी भी प्रकार से कोई डिबेट नहीं हुई कहीं भी।
है ना। कहीं भी इसकी कोई मीटिंग नहीं हुई, कहीं भी कोई डिबेट नहीं हुई, सीधा एक अनाउंसमेंट कर दिया कि गेमिंग एप्लीकेशन के ऊपर इतना टैक्स देना पड़ेगा और अब अनाउंसमेंट कर दिया कि गेमिंग एप्लीकेशन के ऊपर 28% GST देना पड़ेगा। इसके लिए कहीं भी डिबेट नहीं हुई, ठीक है। तो इससे आप साफ जाहिर होता है कि कितना यहाँ पर दोगलापन है। 10 साल से लगातार ये इंडस्ट्री जो है ग्रो कर रही है और ऐसा नहीं है कि यहाँ से टैक्स चोरी हो रहा है, टैक्स भी बराबर दिया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी ये सब करने में कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती जो है वो भारत सरकार द्वारा हो रही है। अभी फ़िलहाल की अगर हम बात करें कि जैसे अगर 28% लोग GST पे करते हैं तो लोगों के लिए खेलना, ये खेल जो है वो कहीं ना कहीं महंगा हो जाएगा। लेकिन आज अगर लोगों के लिए ये खेल महंगा हो होता है तो फिर आने वाले समय में जैसे 2024 में चुनावी समय में, क्योंकि यहाँ पर युवा खेलते हैं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के लिए भी सरकार बनाना महंगा साबित हो सकता है। अब अगर हम बात करें, कुछ लोगों का कहना है कि ये अच्छा है, इससे लोगों को लत लग जाती है, तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि आप उनके बारे में सोचिए कि जो बड़े मैच के अंदर कम से कम एक या दो सदस्य एक एक या दो दो करोड़ रुपए जीतते हैं 49 रुपये लगाकर, और कम से कम 10 ऐसे सदस्य होते हैं एक बड़े मैच के अंदर जिसके अंदर लखपति बनते हैं, ठीक है। तो उनके उनका उनके भविष्य का क्या होगा? जो जीतते हैं उनसे जाकर पूछिए कि ये जो एप्लीकेशन है ये अच्छी है या फिर नहीं है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि लोगों का जो मानना है कि जो कर लगता है वो हमेशा गरीबों के ऊपर लगता है। अब आप ये भी जानते हैं कि Dream11 जैसी एप्लीकेशन के ऊपर या तो मिडिल क्लास फैमिली के लोग खेलते हैं या गरीब लोग खेलते हैं। तो गरीबों के ऊपर और मिडिल क्लास फैमिली के ऊपर तो वह वह तो वैसे ही आ, मरे हुए हैं, उनके ऊपर और ज़्यादा कर्ज लगा दिया। और वहीं पर आप देखेंगे कि जो अमीर लोग हैं उनके हमेशा कर्ज माफ़ होते आए हैं। इस इतने बड़े फैसले को लेने से पहले शायद सरकार को कुछ सोचना चाहिए था। और आज तक के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ है कि किसी भी सरकार ने गरीबों के बारे में सोचा हो या मिडिल क्लास फैमिली के बारे में सोचा हो। ये सरकारें हमेशा उद्योगपतियों की रही है, हमेशा करोड़पति लोगों की रही है। अब ये जो 28% GST लगेगा ये कंपनी की तरफ से नहीं पे किया जाएगा, ये आपकी जेब से पे किया जाएगा। लेकिन इसके अंदर ये नहीं है कि ये गेम जो है बंद हो जाएगा, बंद तो फिर भी नहीं होगा। और मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा अगर आपको ये लगता है कि 28% जैसे हम GST पे करेंगे तो हमारा हमारा पैसा ज़्यादा लगेगा, तो इससे भी बचाव के लिए देखिए जो एक नंबर का काम कर रही है, जो सरकार को टैक्स भी दे रही है, ऊपर से 18% अब तक GST भी देती आई है, इसके बावजूद भी 28% GST और ली जा रही है। लेकिन भारत के अंदर इलीगल जिनको हम कहते हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन ऐसी है जिनके ऊपर न आपसे पैन कार्ड लिया जाता है, न आपका आधार कार्ड लिया जाता है, ना वहाँ पर आपका कोई TDS कटता है, ना वहाँ पर आपका कोई टैक्स कटता है। ऐसी एप्लीकेशन मार्केट के अंदर फ़िलहाल बहुत ज़्यादा है। और ये जो सरकार ने फैसला लिया है, इस सरकार के फैसले से ये जो एप्लीकेशन है जो इलीगल तरीके से चल रही है, जो सरकार को एक रुपया का भी टैक्स नहीं दे रही है, ऐसी एप्लीकेशन को बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, तो जो अब तक सरकार के पास लीगल एप्लीकेशन के माध्यम से टैक्स जा रहा था, एक तो वो टैक्स जो है उसके अंदर कमी आएगी, और दूसरा जो इलीगल तरीके से भारत के अंदर जो गैम्बलिंग एप्लीकेशन चल रही है, उन एप्लीकेशनों का जो प्रभाव है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। असली सट्टा एप्लीकेशन क्या होती है, वे आपको उन एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिलेगा जहां पर आपका न तो आ, कोई GST लगता है, ना TDS लगता है, न आपसे कोई पैन कार्ड मांगा जाता है, न आधार कार्ड मांगा जाता है। वे होती है गैम्बलिंग एप्लीकेशन, जहां पर आर या पार कि कौन आज टॉस जीतेगा, इंडिया जीतेगी या ऑस्ट्रेलिया जीतेगी। सट्टा होता क्या है? सट्टा वो होता है जिसके अंदर आपके पास सिर्फ दो ऑप्शन होते हैं कि जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा है, उसके अंदर आपको ये अंदाज़ा लगाना होता है कि ये मैच कौन जीतेगी। आपने बोल दिया इंडिया जीतेगी, तो ये हो गया सट्टा। जबकि 22 खिलाड़ियों में से आपको ये अंदाज़ा लगाना कि आज 22 में से कौन से 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस करेंगे, ये होता है गेम ऑफ स्किल, जो कि ये Dream11 है। बहुत से लोग कमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा बकवास करते हैं कि Dream11 एप्लीकेशन सट्टा एप्लीकेशन है। वे उन लोगों की आपको ज़्यादा सुनने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ये स्वीकार किया है कि ये गेम ऑफ स्किल है। तो ये जो कमेंट में कमेंट में जो बकचोदी करते हैं, इनकी सुनने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ कमेंट तक सीमित है। ठीक है, या फिर लोगों को पब्लिसिटी लेने के लिए Dream11 के ऊपर आप तंज कस सकते हैं, या किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन के ऊपर आप तंज कस सकते हैं। अभी जैसे वर्ल्ड कप आएगा, अभी हाल फिलहाल के अंदर यहाँ पर कोई भी Dream11 से संबंधित कोई वीडियो नहीं बना रहा है, लेकिन जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, जब भी वर्ल्ड कप आएगा तो वहाँ पर आप उनके चैनल के ऊपर वीडियो आपको देखने को मिलेगी, Dream11 का काला सच, Dream11 आपको बर्बाद कर देगी। वे क्यों करते हैं? क्योंकि वे सिर्फ व्यू के लिए और कुछ चंद सब्सक्राइबर के लिए ये सब वीडियो बनाकर और आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। लेकिन इसकी सच्चाई ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो सही है, और इससे आप खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको ये सोचना कि आज 22 में से कौन से 11 खिलाड़ी बेस्ट रन बनाएंगे या बेस्ट कैच लेंगे या बेस्ट विकेट लेंगे, ये गेम ऑफ स्किल हुआ या नहीं हुआ। लेकिन इसके बावजूद भी अगर किसी को ये लगता है कि ये सट्टा एप्लीकेशन है, तो शायद उनकी मानसिकता छोटी।
ठीक है, तो देखिए अगर आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़े रहते हैं और अगर ऐसी नौबत आती है, क्योंकि अभी जो ये फैसला है ये पेंडिंग है और इसके ऊपर दोबारा चर्चा करने के लिए रिक्वेस्ट की गई है और इसके ऊपर दोबारा चर्चा भी चल रही है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर 28% GST हमें देने का प्रावधान दिया जाता है तो फिर इसके लिए हमारे पास अदर भी ऑप्शन है और वे कौन से ऑप्शन है वो आपको मेरे Telegram चैनल के ऊपर आपको बता दिए जाएंगे, जहां पर नया आपका TDS कटेगा, नया आप, आपसे कोई GST ली जाएगी और आपका पैसा जो है वो भी सेफ रहेगा। लेकिन इस स्थिति के अंदर जो अन्य यूट्यूब और Telegram वाले हैं जो अपने आप को एक्सपर्ट कहते हैं, जो फैंटेसी के गुरु अपने आप को समझते हैं, वे लोग आपके साथ इस समय चाल भी खेल सकते हैं। वे कैसे खेल सकते हैं? क्योंकि आपको पता है कि इस तरह की एप्लीकेशन बनाने में, एक बार एप्लीकेशन बनाने में 1 से 1.5 लाख रुपए का खर्च आता है और वे अपनी पर्सनल एक ऐसी एप्लीकेशन बनाकर मार्केट के अंदर उतार देंगे और उसका प्रमोशन भी वे खुद करेंगे, जहां पर जो कि पूरी तरह से इलीगल होगी। और वहाँ पर आपको ये बोला जाएगा कि यहाँ आपका न तो TDS कटेगा और न आपसे GST ली जाएगी, ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है और यहाँ पर मैं खुद खेलता हूँ। आप वहाँ पर पैसे उसके अंदर डालेंगे लेकिन उसमें से आपका पैसा निकलेगा नहीं। तो ऐसे लोगों से आपको सावधान रहना है, क्योंकि ऐसी एप्लीकेशन के ऊपर आपको बिल्कुल नहीं जाना है। ठीक है, ट्रस्टेड एप्लीकेशन जैसे आप VISION11, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, VISION11 को Download कीजिए, रेफरल कोड real FLC डालिए, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस भी मिलेगा और सिर्फ 39 रुपये में आपको मैं वहां पर प्रत्येक मैच के अंदर ग्रैंड लीग जीत पाऊंगा, जिसका मिनिमम प्राइस जो रहता है, फर्स्ट प्राइस 5 लाख रुपये रहता है। तो ग्रैंड लीग अगर आप जीतना चाहते हो तो VISION11 को Download कीजिए, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। लेकिन किसी भी यूट्यूबर और Telegram वाला इन दिनों में या एशिया कप में या वर्ल्ड कप में किसी ऐसी एप्लीकेशन को अगर प्रमोट करे कि यहाँ पर आपका TDS देना पड़ेगा, GST नहीं देनी पड़ेगी, या फिर GST TDS दोनों आपको यहाँ पर नहीं देने पड़ेंगे, तो इन लोगों की बातों के ऊपर आपको विश्वास बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो आपके पैसे वहाँ से नहीं निकलेंगे। हो सकता है कि एक दो बार छोटे छोटे विड्रॉल आपको वहाँ से मिल भी जाए, लेकिन आपका लास्ट में क्या होगा कि वहाँ पर आपका पैसा जो है वो बर्बाद होने वाला है। ठीक है, तो इन लोगों से आपको सावधान रहना है। और फिलहाल जो 28% GST की जो बात चल रही है ये अभी तक फाइनल नहीं हुआ है। हो सकता है कि ये GST जो आ, कंपनी की जो टोटल इनकम है उसमें से GST का कुछ ऐसा कोई नियम आए कि कंपनी को पे करना पड़ेगा, यूज़र को पे नहीं करना पड़ेगा, कोई ऐसा भी नियम आ सकता है। ठीक है, लेकिन अगर ये GST का नियम लागू होता है तो आपके पास अन्य बहुत सारे रास्ते हैं जो कि आपको Telegram चैनल के ऊपर बता दिए जाए। ये थी छोटी सी जानकारी, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप ये मत सोचिए कि ये इंडस्ट्री जो है ख़त्म हो जाएगी, ख़त्म बिल्कुल नहीं होगी। इसके अंदर और भी बहुत सारे आपके लिए ऑफ़र आते रहेंगे या अन्य आपके लिए चॉइस जो है वो बढ़ती रहेगी। इंडस्ट्री जो इतनी बड़ी है ये ख़त्म नहीं होने वाली है इतनी जल्दी, और इससे गवर्नमेंट को भी पता है कि गवर्नमेंट के लिए कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, ठीक है। और ऐसा फैसला गवर्नमेंट हाल फिलहाल जब 2024 में चुनावी माहौल है तो ऐसा फैसला नहीं आएगा, ठीक है। तो ये थी छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। प्रत्येक सदस्य यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much.